Hello children, Kusum ma'am की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम फोर्थ क्लास के सब्जेक्ट English का लेसन थर्टीन Travelling travelling को अच्छी तरह से रीड करना भी सीखेंगे और इसे English से हिंदी में ट्रांसलेट करना भी सीखेंगे। सभी बच्चे वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरी देखें और अगर आप अभी तक मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल online study hub को सब्सक्राइब भी कर लें, साथ में दिए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। तो देखिए, शुरुआत करते हैं हम lesson thirteen travelling travelling. Travelling का मतलब होता है बच्चों ट्रैवल करना, यानी कि यात्रा करना। यहाँ दे रखा है प्री रीडिंग। लेसन को रीड करने से पहले जो एक्टिविटी की जाती है वो प्री रीडिंग होती है। तो प्री रीडिंग में यहाँ पर एक पिक्चर दे रखी है और पिक्चर के नीचे यहाँ दे रखा है name the means of transport that you see in the picture. इसने कहा है कि आप पिक्चर में जो भी मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट देख रहे हैं उनके नाम बताएं। तो आपको उनके नाम बताने हैं बच्चों। तो बताओ ये क्या है, बताओ। ये तो मेट्रो है, है ना? और ये है शिप, यहाँ पर देखो बोट भी है, और यहाँ पर ये फोर व्हीलर है, ये थ्री व्हीलर, ये स्कूटर है, टू व्हीलर है ये, है ना, ये थ्री व्हीलर है। ये क्या है बताओ? ये बस है, ये है कार और ये यहाँ पर स्कूटर है। तो इस तरह से हमने देखा बच्चों कि मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट जो है वो थ्री टाइप्स के होते हैं। कौन कौन से? एक तो होते हैं लैंड ट्रांसपोर्ट, जैसे कि यहाँ पर देख रहे हैं ये लैंड पर चल रहे हैं, धरती पर चल रहे हैं, है ना। और एक होते हैं वाटर ट्रांसपोर्ट, जैसे कि यहाँ पर शिप हैं, बोट हैं, ये पानी में चलते हैं ना, तो इन्हें वाटर ट्रांसपोर्ट कहा जाता है। और एक होते हैं जो ऊपर आसमान में उड़ते हैं, उन्हें एयर ट्रांसपोर्ट कहा जाता है। उसमें कौन कौन से आ जाते हैं बताओ, पता है? हाँ, हेलीकॉप्टर है और एरोप्लेन, ये आ जाते हैं उसमें। अब यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस दे रखे हैं बच्चों, इनके आंसर बताना है। तो यहाँ देखो दे रखा है which is the fastest means of transport. इसने पूछा है कि कौन सा सबसे तेज चलने वाला मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट है। मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट तो समझते हो ना बच्चों, यातायात के साधन। तो फास्टेस्ट कौन सा है बताओ? हम्म, एयर ट्रांसपोर्ट, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे एयर ट्रांसपोर्ट, और एयर ट्रांसपोर्ट जो है वो फास्टेस्ट मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट है। अब इसने पूछा है which is the cheapest means of transport. Cheapest का मतलब होता है बच्चों सस्ता। जो सबसे सस्ता मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट है वो कौन सा है? वो है लैंड ट्रांसपोर्ट।
ठीक है? ये स्पेलिंग भी याद कर लेना। अब आगे है which is the most popular means of transport यानी कि सबसे पॉपुलर मीन्स ऑफ़ ट्रांसपोर्ट कौन सा है? उसमें भी हम लैंड ट्रांसपोर्ट जो है वो ही लिखेंगे, ठीक है? लैंड ट्रांसपोर्ट जो है वो चीपेस्ट भी है और most popular means of transport भी है ओके अब नेक्स्ट क्वेश्चन है which means of transport have you travelled by इसने कहा है कि कौन से मीन्स ऑफ़ ट्रांसपोर्ट में आपने ट्रैवल किया है? वो आपको बताना है बच्चों। जैसे मैं यहाँ बताती हूँ कि भाई मैंने तो लैंड ट्रांसपोर्ट में ही ट्रैवल किया है तो हम यहाँ पर लैंड ट्रांसपोर्ट लिखेंगे, ओके? अब आगे है रीडिंग। अब इसका रीडिंग पार्ट है। Travelling travelling यहाँ पर एक प्यारी सी Poem दे रखी है। अब इस Poem को पढ़ेंगे और समझेंगे कि इस Poem में क्या सिखाया गया है। सभी बच्चे ध्यान से सुनिए, ओके? देखो, लिखा है यहाँ पर row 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 your boat gently round the lake travelling travelling on the water boats are what you take. अब इसने यहाँ पर देखो एक पिक भी दी है है ना? इस पिक में देखो, मैं ये जो Poem दे रखी है इसको यहाँ पर अब समझाऊँगी। इसने कहा है अपनी नाव को झील में धीरे चलाएँ, पानी में यात्रा करते हुए केवल नाव ही ले सकते हैं, यानी जब पानी के ऊपर यात्रा करते हैं तो केवल नाव में ही की जा सकती है। अब आगे है drive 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 your car, have a merry cruise, travelling travelling on the road, cars are what you use. अब यहाँ पर इसने कहा है बच्चों कि ये जो कार है, इसने कहा अपनी कार चलाएँ और अत्यधिक आनंददायक यात्रा करें। सड़क पर यात्रा करते समय कार का यूज करते हैं, ठीक है। अब आगे है fly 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 your plane high up in the air, travelling travelling through the sky, planes will get you there. अब यहाँ पर देखो ये प्लेन दे रखा है ना। अब इसने कहा है कि ऊँचे आसमान में अपने प्लेन को उड़ाएँ, ऊपर आसमान में यात्रा करते हुए प्लेन का यूज करते हैं, प्लेन का प्रयोग करते हैं।
Chug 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 your train, chug along the track, travelling travelling on the rails, trains go there and back. अब इसने यहाँ पर कहा है बच्चों कि अपनी जो ट्रेन है उसमें छुक छुक की आवाज के साथ पटरी पर यात्रा करें। यहाँ पर ये ट्रैक, इसको पटरी को ट्रैक बोलते हैं बच्चों, ठीक है। जब पटरी पर यात्रा करते हैं तो रेलगाड़ी वहां जाती है और वापस आती है। अब आगे दे रखा है इसने stamp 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 your feet, stamp them on the ground, travelling travelling on your feet, walk to get around. अब यहाँ पर देखो इस पिक को ध्यान से, इसने कहा है कि अपने फीट यानी अपने कदम जोर से जमीन पर पटकते हैं। जब पैरों से चलते हैं तो जमीन पर चलते हैं, ठीक है। तो ये जमीन होती है जिस पर हम चलते हैं। अब आगे यहाँ पर दे रखे हैं word meaning, word meaning in context. Gently, gently means होता है सॉफ्टली यानी कि विनम्रता से। Cruise, cruise means travel in a ship for pleasure, यानी ये कहता है जहाज से यात्रा करना। ट्रेवल, क्रूज का मतलब होता है ट्रेवल करना, और ट्रेवल किसमें, खुशी से जहाज में, जहाज में यात्रा करना। अब आगे है मैरी, मैरी मीन्स हैप्पी यानी कि आनंदपूर्ण। Chug, chug means move slowly and noisily यानी छुक छुक की आवाज से चलना। Stamp, stamp means put foot down forcefully and noisily यानी कि पैर पटकना। ओके बच्चों, तो आज इस वीडियो में केवल इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इसका कंप्रीहेंशन पार्ट यानी कि इस लेसन में जितने भी क्वेश्चंस आएंगे उनके आंसर लिखना सिखाऊंगी। तो हम फिर मिलते हैं इसी चैप्टर के कंप्रीहेंशन पार्ट के साथ। ओके, तब तक के लिए बाय बच्चों।